Hello students, welcome to your Urdu class 7th work Let us begin studying Chapter का जो नेम है हमारा B.B. Fátima रजियो अलाँ ठीक है और chapter है हमारा 2 ठीक इसमें हमारा है मैं आपको रीडिंग कराऊंगी और आपको अच्छे से कराऊंगी लेकिन आपको भी उसे समझना होगा और आपको भी उसे लर्ण करना होगा तो देखो B.B. Fátima रजियो अलाँ अनहा हजरत मुहमन स्लियो अलाई वसल्म की सबसे छोटी बेटी थी उनकी वालिद का नाम हजरत खतीजात रजियो अनहा था B.B. Fátima रजियो अनहा नेक इबादत गुजर और बहुत महेंती खातून थी वो दिन और रात के ज्यादा तरुज में अल्लह तालाँ की अबादत करती थी उन्होंने बहुत सा सादा जिन्दगी गुजरी और हर साल में अल्लह का शुक्र अदा किया B.B. Fátima की जिन्दगी तमाम औरतों के लिए बेहतरी नमूने है हजरत मुहमन स्लियो अल्याई वसल्म अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे आप स्लियो अल्याई वसल्म ने एक मरतबा फरमाया के फातिमा रजियो अल्हाँ जन्नत की औरतों की सरदार है है जब हजरत मुहमन स्लियो अल्याई वसल्म किसी सफर से वापस आते तो पहले महजजिद में दो रकात नमाज नफिल अदा करते करते और फिर बीवी फात्मा र 365 के घर जाते बीवी फात्मा रыеज़ियों लग जब भी आप से मिलने आते तो हुजूरिति कैच अपनी चादर बिचा कर उने अपने पास बिठा लेते बीबी फात्मा की शादी हजरत जेनब और बहुत मशूर है बीबी फात्मा अपने शोहर और बच्चों की खिदमत के साथ साथ घर के तमाम काम भी खुद क्या करती थी जैसे खाना पकाना बरतन साफ करना जारू देना गला साफ करना और आटा पीसना बहुत ज्यादा मेहनत करने की वज़े से आप के हातों में गट्रे पड़ गए थे एक मरतबा बीबी फात्मा रजियों अपने वास्ते एक खिदमत गार तलब करने के लिए हुज़ूर के पास गए उस वक्त आप साथ साथ बैठे थे बीबी फात्मा रजियों अनहां शर्म लिहाद की वज़े से हुज़ूर के हुजूर से कुछ नहीं कह सके और वापस घर चली आई बाद में आप रसले लाले वसल्म खुद बीबी फात्मा रजियो अनहां के घर तश्रीफ लाए और उन से आने की वज़े पूछी बीबी फात्मा रजियो अनहां खामोश रही हजरत अली रजियो अनहों ने खिदमत-गार तलब करने वाली बात बताई तो आप चली लाले वसल्म ने अपनी छेहती बेटी से फरमाया बेटी सब्र करो रात को सोने से पहले सुभानल्ला 33 बार अल्हम्दुलिल्ला 33 बार और अल्ला हुऊ अकबर 34 बार पढ़ लिया करो ये तुम्हारे लिए एक मुलाजिम की खिद्मात से जाइदा बहतर होगा बीबी फात्मा ने जवाब दिया मैं अल्ला और उसके रसूल स्लिल्ला अल्यों की रजा में खुश हूँ बीबी फात्मा रजियोल्ला अन्हा ने कभी दोलत को खुआईश नहीं की घर में खाना ने होता तो वो फाके कर लेती और किसी को खबर तक ना होती इसके बावजूद जब भी मुका मिलता वो गरीबों की मदद करती थी कई बार ऐसा हुआ के वो और उनके बच्चे फाके से है कहीं से खाने का सामान महिया हुआ महिया हुआ लेकिन इसी वक्त किसी शाहिल ने सदादी बीबी फात्मा ने रजियूआ अनहा ने खाना शाहिल को दे दिया और खुद दान के यहां फाके ही रहा बीबी फात्मा रजियूआ अनहा औरतों को इमानदारी खिद्मत गुजारी और मुहबत भरी बरताओं की तालीम दिया करती थी उन्होंने अपने इसारा और इसारा और इखलाख से लोगों के दिलों को मौवा लिया था और सब उनकी इज़त करती थी विसाल से कुछ अर्से पहले अपनी अलालत के दोरान हुजूर अन्हें अपनी बेटी से बहुत धीमी आवाज में कुछ फरमाया जिस पर बीबी फातिमा रजी आन्हा रोने लगी उसके बाद हुजूर ने एक और बात ऐसी ही अंदाजे में कही और उस बार वो मुस्कुराने लगी बाद में पूछे जाने पर बीबी फातिमा रजी आन्हा ने बताया के पहली मरतबा हुजूर अन्हें ने फरमाया इसके बाद हुजूर ने उन्हें बताया के मेरी उलाद में सब से पहले तुम मेरे पास आओगी और इस बात पर वो मुस्कुरा दी थी बीबी फातिमा रजी आन्हा हजरत मुहम्मन सल्लाव अले वसल्म के विसाल के तकरीबन छे माँ बाद तीस अठाइस साल की उम्र में इस दुनिया से रुकसत हो गए बीबी फातिमा की जिन्दगी से नसीहत मिलती है के हमें सबर से काम लेना चाहिए अपने घरवालों और पडोसियों की खिदमत करनी चाहिए मेहनत से जी नहीं चुराना चाहिए मुसीबत और फाके में भी खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए तीक है मेने आपको रीडिंग करा ही है और इसा आपको अच्छे से लरंड करना है फिर अपकरने नोट बॉक का और वर्क है वो आपको यह आपका इस